Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको बेडशीट में कैसे इलास्टिक डालनी है वो बताएंगे, ताकि हमारी चादर सरके ना और ये अच्छे से सेट रहे। और अब हम यहाँ पे अपनी चादर को अच्छे से बिछा लेना है और चादर को अच्छे से बिछा के हमें इसकी चारों साइडों पे ऐसे अच्छे से माप लेना है और इसकी उल्टी साइड पे फ्रेंड्स हमें निशान लगाना है। अगर आप सीधी साइड पे भी लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं, लेकिन हम इसके ऐसे चारों कोनों पे ऐसे निशान लगा लेना है सेट करके। और अब हम इसकी उल्टी साइड पे यहाँ निशान लगा देंगे बिल्कुल टाइट करके। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इसके ऐसा निशान लगा लिया है और हमने ऐसा चारों कोनों पे ही निशान लगाया है। और फिर हम इन चारों कोनों की ऐसे ही सिलाई कर देंगे। और ये फ्रेंड्स, हम अब इसकी एक कोने की जहाँ पे निशान लगाया है वहाँ पे सिलाई कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप सीधी साइड भी निशान लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ हम उल्टी साइड पे निशान लगा रहे हैं और निशान लगा के उस पे सिलाई कर रहे हैं। और ये फ्रेंड्स देखिए, हमने ऐसे ही एक एक कोना करके सारों पे सिलाई करनी है। और ये हम हमने एक कोने पे सिलाई कर दी है और हम अब सारे कोनों पे ऐसे ही सिलाई कर देंगे। ये हमने सारे कोनों की सिलाई कर दी और ये जो हमारा लास्ट वाला कोना है इसकी भी ऐसे ही सिलाई कर देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, इससे फिर हमारी चादर बिल्कुल भी नहीं सरकेगी। और फिर हम इसमें सिलाई लगा के इलास्टिक लगा देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने जहाँ निशान लगाया और सिलाई लगाई है, अगर आप उससे एक इंच छोड़ के कट करना चाहते हैं तो आप कट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे कट नहीं करूँगी, मैं ऐसे ही इसमें इलास्टिक डालूँगी। और अब हम यहाँ ये इलास्टिक ले रहे हैं, ये मेरे पास इलास्टिक घर में ही रखी थी। अगर आप इससे बारीक इलास्टिक भी लेना चाहते हैं तो आप इसमें बारीक इलास्टिक भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ये इलास्टिक इसमें डाल दूँगी। आप इसको ऐसे भी सील सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन मैं यहाँ इसे फोल्ड करके सीलूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको अच्छे से यहाँ इस प्रकार फोल्ड करके ऐसे सीलूँगी। और ये हम अब यहाँ पे इसको ऐसे सील लेंगे। फ्रेंड्स, हमें इलास्टिक को अच्छे से खींच के लगाना है ताकि हमारी इलास्टिक एकदम सेट डल जाए इसमें। और फ्रेंड्स, हमें अगर आप अपने आप इसको ऐसे खींच के अकेले सील लेंगे तो ठीक है, नहीं तो आप किसी की हेल्प ले के भी इसको खींच लें अच्छी तरह से इलास्टिक को और फिर इसमें डाल दें। मैं अपने बेटे की हेल्प ले रही हूँ यहाँ पे और वो इसको अच्छे से खींच रहा है। और हमें इलास्टिक को बिल्कुल भी ढीली नहीं छोड़ना है फ्रेंड्स, इसे खींच कर अच्छी तरह से डालना है, जैसे हम प्लाजो वगैरह में डालते हैं इसी प्रकार इसे अच्छे से खींचते हुए इस इलास्टिक को डाल लेना है। और हमें ऐसे सारी चादर में ही खींचते हुए इस इलास्टिक को डाल लेना है और फोल्ड करते हुए ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सारी चद्दर में ऐसे इलास्टिक को डाल लिया। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी इलास्टिक डल के रेडी हो चुकी है और हमने इसको अच्छे अच्छी प्रकार से खींचते हुए डाला था। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी इलास्टिक डल चुकी है। अब इसको हम बेड पे सेट कर देंगे और ये हमने इसको अच्छे से सेट कर दिया। देखिए फ्रेंड्स, अब ये बिल्कुल भी नहीं सरकेगी। हमें अब बार बार सेट इसको नहीं करना पड़ेगा। हमारे घर में अक्सर छोटे बच्चे होते ही हैं और वो इसे बार बार इकट्ठी करते रहते हैं और बड़े भी अगर इस पे बैठते हैं और बार बार सरकती रहती है ये, लेकिन अब ये बिल्कुल भी नहीं सरकेगी। और अब चाहे बच्चे किसी प्रकार से इस पे शरारत करे या किसी प्रकार से मस्ती करे, ये बिल्कुल भी साइडों से कहीं से भी नहीं निकलेगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल भी इकट्ठी नहीं हो रही है, ये बिल्कुल भी सरक नहीं रही है। Thanks for watching.